वेल्कम बैक गाइज आज हम अपने कुत्तों को जो है नहला रहे हैं सबसे पहले यह देखें शैडो को हम सबसे पहले गीला कर रहे हैं उसके बाद शैंपू बगारा लगाएंगे अभी मनले जिससे एक बार जो भी सारी धूल मट्टी है वो बह जाए शैडो और हमें एक ची दिन में नहलाने से यह होता है कुत्ता सूख भी जाता अराम से और अगर आप नहलाते टाइम कोई जखम है बॉड़ी के ओपर या कुछ है तो वो अराम से दिख जाता है रात में नहलाना प्रेफरिबल नहीं है हमेशा और कान को बचा कर डालें पानी है अनुशा तबसे पहले मैं दो मिनिट इसको ये करके न छोड़ भूँगा जिससे ये सूख जाए लहलका सा जो भी गंदी की है वो सारी बह जाए तो असीब इसको रगड़ो ज़रा हां और क्या मुझ से रगड़ो बिटा दोना हातों से सही से सही से बैठ जाओ कपड़े नहाना तो दोनों को अब इसके बाद तुम भी नाओं और भी नाएंगे रगड़ो अराम से अच्छे से जैसे बड़तन दूलते हैं क्या कर रहे हो खुजाओ जैसे खुजाते हैं अच्छे से पूरे में जो सेम चीज हमने शाइडव के साथ करी है वही अब हम नैंसी के साथ भी कर रहे हैं उसके चोट लगी भी है और स्टिचे आए वे आपने देखा है तो पहले हम नैंसी को अच्छे से गीला कर देंगे कि मैं मुझ पर पानी ने डाल रहा हूं इसके बिल्कुल भी आज अम जेल्डा को भी पहली बार नहलाएंगे जेल्डा भी नहीं नहीं आज तक पहले इन दोनों को नहला के फारिख करतें फिर जेल्डा को नहलाएंगे अब इनको ऊपर शैडव पर सबसे पहले शैंपू लगाते हैं उसको तो पानी बहुत जादा पसंद है यह पानी से डरती है अब देखें इस पर शैंपू भी लगा दिया है वो शैंपू लगानी की वीडियो में बनानी पाया क्योंकि मैंने खुद लगाया शैंपू और अब इसके उपर देखें हमने सबसे पहले इसको पह काली पानी से बाहूंगा उसके बाद जो है मैं आपका इसको रगड के अच्छे से मतलब शैम्पू सारा निकाल देना हमको है हमें शैम्पू को छोड़ना नहीं है इसके ऊपर क्योंकि शैम्पू अगर चाटेगी तो फिर परिशानी होगी तो उसी भी से रगड़ो बागे स तारा शैम्पू निगालो इसके अंदर से इसामने से आज़ा है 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 कि अच्छा इसका इतना शैम्पू है को हमें कई-कई बार निगालना पड़ता है इससे जरा साभी इसके बॉड़ी पे नहीं रहे जाए पेट रगडो पेट अभी बहुत शैम्पू एसके अनदर मैं पानी डालनों तुम पेट रगडों पेट कहां होता है नीचे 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 हाँ आप पूंच रगडों पूंच में बहुत शैम्पू बरावाई यह देख इतना शैम्पू है पूच अलग से हाथ में लेकर हाँ कर लो कि रगडो वाल उठाके उल्टा आगे फेर पीछे फेरो अइसे इसके निकल रहे हैं क्योंकि शेडिंग का सीजन है क्योंकि दिए जा रही है गर्मिया आ रही है तो नया कोट आता है इस टेम पर बाल भी बहुत ज़लते हैं अब इसकी टांग पर भी शैम्पू रह है कि अगलो तॉसीफ टांग रगलो इसकी शैडव सेट शैडव कमान सेट शैडव वे सेट शैडव हाँ शाबस बैढ या अच्छी बैढ अच्छी बैढ अच्छा से अगी लेगी वैसे बैट मेरी है अच्छी बैट पर अगड़ो तो तुम बागी तो सब निकलिया पेट पेट नीचे आगे का सीना देखें इसका तोड़ा सा मुपा मारा बस इसका मुझ साफ हो जाए अब बागी चलते हैं नैंसी की तरफ नैंसी की तरफ तो चलेंगे इसको नेखें कैसे बैटी वी ए जेल्डा का ने आंदाज ये छोटे वाले तीनों बच्चे इनको तो खेर बिल्कुल भी नहीं नहीं नहाना थीभी सामने जागे दूप में बैटी वी लौन अब इसको अब खेर हमने इसके ओपर भी शैम्पू लगा दिया था ये जरा क्योंकि तोड़ी फैमिलियर नहीं मेरे लावा और ऐसे किसी से मैंने लगाया वो निकल गया इसका भी काफियत तक शैम्पू एजे देखें इसके अब उसको ने लएंगे कहना में उसका मोजी को जब तक मैं इसको साफ्ट कर लेता हूं मुल्कुल ये देखें शैडो ने नहाती क्या कर रहा है अपना हाल इसलिए परेशान उमेन कुट तो सर चलो यह से चलो उदर चलो बत्तमीज नहाती पूरी मिट्टी में हो अब देखें कितने अच्छा आ रहे है अब देखें शैडो को यह पूरी मिट्टी में हो गए तो इसको दुबारा से नहाए खाली पानी से और इसको यह बांद दिया जिसको खोला नहीं है अब जैल्डा की बारी है जैल्डा नहाएगी जैल्डा चले हम इसको नहाते है इ अच्छा देखो इसकी बच्ची यह बच्ची है जुसका सारा साबुन निगल जा जारा साबी ना बच्ची तो शीव कान पगड़ इसका एक कान पगड़ अराम से रगड़ पूरा अंदर ना जाए पानी बस ऊपर अधा दूसरा वाला कान भी मेन ऊपर शैंपू लगाया बस सही है अरे छोड़ो तुम इसका पैर उठा के रगड़ना हाथ में नहीं नहीं मैंना हलका कर रगड़ना निकल जाता है इसको तो शैड़ो को दुबारा नहला है नहां के पूरी मिट्टी में हो गई प्रे सुखा के गुमा फिर आगे लाया फिर जागे मिट्टी में लेड़ गई शाली सारा निकल दो इसका पेट पहत पर हो पेट पे नीचे तेर दिया तब यह भी नहली है तो अब हम मोजी को भी लिया है और आप इसको देखें कितना गंदा हो रहा है इसके उपर ना एक्चली यह देखें यह मट्टी में बहुत गुस्ता है इसे भी पता नहीं क्या शोक है इसके यह सारी मट्टी पहले तेज दार से निकालने पड़ेगी इसके बाद इसके पर शैंपू लगाएंगे तो मोजी पे भी शैंपू लगा देखेंगे अब आट साल या साथ साल के गरीब हो गया है अब साथ साल को गया उसे नीचे उतारो बच्चा कहां से निकल गया है देखो बच्चा बाहर आगिया एक बतनी कहां से देखना कहां से निकला पहले देखो अच्छा डाल दो अंदर डाल दो अब मैं मोजी को साफ कर लेता हूं इसका इसे और एंड करते हैं व्लोग को थैंक्स पर वोचिंग अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक दे वीडियो और शेर इट वीडियो फेंड्स थैंक्यू